नमस्ते एवरीवन, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। मैं आज बनाने जा रही हूँ बहुत ही आसान और स्वादिष्ट रेसिपी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज मैं बनाने वाली हूँ तिल और गुड़ के लड्डू। तिल और गुड़ के लड्डू, ये लड्डू खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो इसे बनाने के लिए मैंने एक कटोरी सफ़ेद तिल लिया है और एक कटोरी गुड़ लिया है, कूट करके मैंने रख लिया है। यहाँ मैंने पैन गरम करने के लिए रख दिया था और अच्छे से पैन को गर्म हो जाने के बाद से तिल उसमें डाल करके दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। जब तिल हमारा हल्का चटकने लगेगा, यानी कि हम उंगली के सहारा से इसे दबा करके देखेंगे तो ये हल्का टूटने लगता है, चीरा चीरा हो जाता है। तो हमारा तिल भून चुका है, हम गैस को ऑफ कर लेंगे। उसके बाद से ठंडा होने के लिए रख देंगे। यहाँ पैन मैंने फिर से चला लिया है। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, चार चम्मच के करीब। उसके बाद आधा चम्मच घी डालेंगे ताकि हमारा तिल और गुड़ का लड्डू, सफ़ेद तिल का जो गुड़ वाला लड्डू है बहुत ही सॉफ्ट बने, दांतों में कटकट या चिपके ना, इसलिए हम घी डालेंगे। उसके बाद से मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट अच्छे से इसे चलाते हुए इसका देखेंगे कि झाग बनने लगा है। झाग जब डार्क कलर का बन जाता है और किनारे किनारे से जब पेन छोड़ने लगे तब हम पानी में एक से दो बूंद गिरा लेंगे झाग का छोलनी से। उसके बाद से हम हाथ से इसे छू करके देखेंगे तो गोली जैसा बन जाता है। इसका मतलब हमारा मटेरियल तैयार हो गया है। गैस को हम यहाँ पे ऑफ कर लेंगे और जो हमने तिल भून करके रखा हुआ था उसे हम इसको डाल के अच्छे से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद से हम अच्छे से एक से दो मिनट इसे छोलनी से मिलाते रहेंगे। मिलाने के बाद से हम यहाँ प्लेट को घी से थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे। उसके बाद से जितने साइज़ का हमें लड्डू बनाना है हम अलग-अलग इसे उसी प्लेट में डाल देंगे ताकि हमारा हाथ भी न जले और ये हल्का हल्का ठंडा भी हो जाए। देखिए अभी बहुत गर्म था, छू भी नहीं पा रही थी, लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रही हूँ कि इसको इकट्ठा करके गोल लड्डू बनाने की कोशिश करूँ, क्योंकि ठंडा के दिन में जब सर्दी का मौसम चालू हो जाता है तो बहुत जल्दी ये ठंडा होने लगता है। जब ठंडा हो जाएगा तो हार्ड हो जाता है और लड्डू हमारा अच्छे से नहीं बन पाएगा, इसलिए हम थोड़ा गर्म में ही बनाना शुरू कर दिए हैं। अगर आज का रेसिपी पसंद आएगा तो please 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 like subscribe ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। देखिए लड्डू मैं बहुत आसानी से बना ले रही हूँ और एक एक करके एक थाली में रख रही हूँ। तो देखिए कितना अच्छे से बन जा रहा है। आप चाहेंगे तो दोनों हाथों में लेके बना सकते हैं या फिर बारी बारी करके भी बना सकते हैं। बड़ा या छोटा आप अपने पसंद से साइज रख सकते हैं। मैं मीडियम रख रही हूँ। ये बड़े बच्चे सारे लोग खा सकते हैं। सर्दी के मौसम में ये Makar Sankranti का स्पेशल डिश होता है, इसके बिना Makar Sankranti अधूरा होता है। तो आज का मैं ये वीडियो Makar Sankranti Special लाई थी फ्रेंड्स। तो ये वाला रेसिपी ट्राई करने के बाद से वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ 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 चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स।
सर्दी के मौसम में तिल और गुड़ का लड्डू बहुत ही फ़ायदेमंद होता है खाना। इसे ज़रूर सर्दी के मौसम में बना करके खाना चाहिए और बच्चे बड़े सारे लोग को बहुत ही पसंद आता है और हेल्दी भी होता है। तो इसे बनाना तो पाँच से छः मिनट के अंदर में ईज़िली आप बना सकते हैं, ज़्यादा वक्त नहीं लगता है और घर पे शुद्ध बना करके आप रेडी कर सकते हैं। ऐसे मार्केट में भी मिलने लगता है सर्दी के मौसम में, लेकिन थोड़ा महंगा पड़ता है। घर पे आप लोग आधा से एक किलो बना सकते हैं और बहुत ही कम पैसों में घर पे शुद्ध बन कर के रेडी हो जाता है। तो देखिए मैं कितने अच्छे से बात करते करते आप लोगों से अच्छे से सारे लड्डू तिल गुड़ के बना ली हूँ। वैसे ये काले वाले तिल में भी बनता है, लेकिन सफ़ेद वाले तिल में ज़्यादा अच्छा लगता है। काला वाला थोड़ा हल्का सा कड़वा जैसा फ्लेवर उसका आता है, ये सफ़ेद वाला थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अपना अपना चॉइस जिसको जो सही लगे, लेकिन प्रोसेस वही होगा कि उसका हमें पाग बना करके ही बनाया जाता है। हमारे यहाँ उसको पाग बोलते हैं, जो गुड़ का पाग होता है ना, उसको हमारे यहाँ पाग बोला जाता है। पाग करके ही उसमें तिल डालते हैं। तो देखिए कितने अच्छा से सारे लड्डू बन करके रेडी हो गए हैं। अब मैं यहाँ एक दूसरे प्लेट में अच्छे से उसे फिर से गोल कर कर के रख दे रही हूँ, क्योंकि जब मैं बना रही थी तो काफ़ी सॉफ्ट था और तलवे में चिपकने लगा था। तो फिर से मैं उसे उठा उठा के गोल थोड़ा दबा दे रही हूँ ताकि टूटे ना। और सारे लड्डू को वैसे ही मैं सेम प्रोसेस से करके और प्लेट में रख दूँगी। अगर आज का वीडियो अच्छा लगा होगा तो please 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 like subscribe कीजिएगा फ्रेंड्स। बहुत ही मेहनत से मैंने आप लोग के लिए वीडियो बना लाई हूँ। ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगेगा तो प्लीज़ प्लीज़ प्यारा सा एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आप लोग का कमेंट पढ़ के मुझे बहुत ही अच्छा लगता है और चेहरे पे स्माइल आ जाता है। अगर आज का रेसिपी पसंद आएगा तो प्लीज़ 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 इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स। आप लोग का सपोर्ट और प्यार का मुझे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। आप लोग से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ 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 ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिए और प्यारा सा कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो देखिए बातों बातों में ही हमारा अच्छे से सारा लड्डू बन कर के रेडी हो गया है और ये बहुत ही आसानी से हम पाँच से छः मिनट के अंदर बना करके इसे रेडी कर सकते हैं। और एयर टाइट कंटेनर में रख के आप इसे महीनों, दो महीने खा सकते हैं। बच्चे बड़े सारे के लिए ये फ़ायदेमंद होता है। तो आज का अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो please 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 like subscribe कीजिएगा। तब तक के लिए take care and bye bye.